आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो 28 सितंबर के current affairs आपके सामने, मतलब 27 के हैं, तो पांच current affairs देखेंगे। 10,000 एमसीक्यू का कोर्स लाइव है, ज्योग्राफी की क्लासेस चल रही हैं दोस्तों, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा, फटाक से कोर्स को अवेल करें। क्या देखें आप बताइए, हाँ तो पर्यावरण को संभाल लो या डेवलपमेंट देख लो। तो निकोबार प्रोजेक्ट की बात करेंगे। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी, उन्होंने ये बोला, उनकी जो ईस्टर्न जोन बेंच बेंच है, कि भाई देखिए जो ग्रेट निकोबार इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है ना, दिक्कत है उसमें, वो island coastal regulation zone ICRZ notification इसको वॉयलेट कर रहा है। तो फिर यूनियन एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ने एक एफिडेविट डाला और बोला कि जी नहीं सर, एनजीटी गलत है, आप गलत है, कोई भी वॉयलेट नहीं कर रहा है। अब इसके रिस्पॉन्स में एक और पिटिशन डाली गई एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट आशीष कोठारी, उन्होंने कंफर्म किया कि भाई देखिए जो एनजीटी के प्रीवियस ऑर्डर्स हैं आप उससे कंप्लाई नहीं कर रहे हैं और आप जो एनवायरमेंटल क्लियरेंस है उसको थोड़ा सा रिविजिट करिए। क्या है कंप्लायंसेस एनजीटी ऑर्डर के? हाई पावर्ड कमेटी अप्रैल 2023 में बनाई गई थी। तो जो भी एनवायरमेंटल और कोस्टल रेगुलेशन जोन क्लियरेंस है, कमेटी ने इसको देखा और बोला कि देखिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि जो लॉ है, स्टैट्यूटरी प्रोविजंस है, उसी के हिसाब से डेवलपमेंट हो, लॉ के हिसाब से ही। इको सेंसिटिव एरिया हमारे कोस्टल जोन है, ठीक है ना। एक ग्राउंड सर्वे जून 2023 में करवाया गया और यहां पे बोला कि देखिए जो प्रोजेक्ट का जितना भी चीज है, हम जितना डेवलपमेंट कर रहे हैं, जो निकोबार आइलैंड को डेवलप कर रहे हैं, वो जो भी आईसीआरजेड का आप रेगुलेशन है उसके अंडर फॉलो ही नहीं करता है। यानी कि हम अगर डेवलपमेंट करेंगे तो इसमें इकोसिस्टम को कोई दिक्कत नहीं है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट रहेगा। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने रिपोर्ट किया कि कोई भी कोरल्स प्रोजेक्ट जहां डेवलप कर रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, तो वहां पे नहीं मिले, है ना। 16,150 कोरल कॉलोनीज है गैलेथिया बे पे, हो सकता है वो इफेक्ट हो, ऐसा बोला जा रहा था। तो कैसे होगा? 4,500 कोरल कॉलोनीज जो है वो डेंजरस है, वो खतरे में है। तो वही बताया है कि मुश्किल हो जाएगा क्योंकि 10 लाख के करीब पेड़ गिराए जाएंगे, 834 हेक्टेयर लैंड जो है वो एक्वायर कर किया जाएगा। तो बहुत भयानक इंपैक्ट होने वाला है पेड़ों पे, कोरल्स पे, टर्टल्स पे और जो एंसेस्ट्रल लैंड्स हैं निकोबारीज ट्राइब्स, उन सब पे, ठीक है। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है ये, 72,000 करोड़ का इनिशिएटिव है जो कि नीति आयोग ने इसको प्रपोज किया था और उसके बाद अब कंस्ट्रक्शन जो है इस पे तैयार वो होगा कि नहीं होगा वो तो बाद में डिपेंड करेगा, राइट।
और इसमें एयरपोर्ट बनाया जाएगा ताकि एयरपोर्ट सिविलियन और डिफेंस दोनों के लिए ही हो। टाउनशिप बनाया जाएगा, शिप टर्मिनल बनाया जाएगा, पावर प्लांट्स बनाए जाएंगे। तो एनवायरमेंटलिस्ट का वही डर है कि ये खत्म कर देगा पूरे इकोलॉजी को, निको निकोबार आइलैंड को। साउथ एशिया में फिर बर्बादी होने वाली है। ये आप देख सकते हो ना, चाइना ये पूरा साउथ चाइना सी को जो है, ये चाइना की नाइन डैश लाइन है। अब चाइना कहता है इधर का सब कुछ हमारा है, यानी कि ये वाले सारे एरिया हमारे हैं, लेकिन वियतनाम, मलेशिया, ब्रुनेई कहता है बिल्कुल भी नहीं, ये नाइन और टेन डैश लाइन को साइड में रखो। तो चाइना कहता है साउथ चाइना सी ही खैर हमारा पूरा है। तो यहां पे चाइना क्रूशल है यहां पे, क्योंकि बहुत सारी एनर्जी है, स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट है, सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी के लिए। चाइना कहता है कि ये साउथ चाइना सी पे हमारा दबदबा रहेगा। 2019 डिफेंस व्हाइट पेपर ने यह हाईलाइट किया था कि जैसे डियाओ आइलैंड जो है ये इनएलियनेबल पार्ट्स है चाइनीज टेरिटरी के। चाइना का चाइना ने ये कहा है कि ये सारे जितने आइलैंड्स हैं ना, ये नाइन डैश लाइन के इधर, वो सब हमारे हैं। और इसीलिए चाइना हम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर कर सकते हैं, मिलिट्री बढ़ा सकते हैं, तो हमारे कोई भी यहाँ पे कुछ नहीं बोलेगा। अब क्या इंपॉर्टेंस है? सबसे पहली बात तो शिप, मैरीटाइम ट्रेड बहुत ज्यादा होता है ताइवान स्ट्रेट से। साउथ चाइना सी में 10 बिलियन बैरल्स ऑफ पेट्रोलियम जाता है, लगभग 6.7 trillion cubic feet of liquefied natural gas जाती है। 2023 का ये आंकड़ा है। डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, बड़े बड़े ऑप्टिकल केबल्स यहाँ पे बिछाए गए हैं, और नेचुरल रिसोर्स के लिए बहुत सारे भी अनटैप्ड ऑयल रिसोर्स है यहाँ पे, नेचुरल गैस है, ठीक है। तो चाइना यही कहता है कि हम अपने डेवलपमेंट तो यहाँ पे करेंगे क्योंकि आइलैंड हमारा है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा रहा है, मिलिट्री यहाँ पे प्रेजेंस बढ़ा रहा है, आइलैंड्स पे कब्जा कर रहा है, तो एग्रेसिव टैक्टिक्स है, ठीक है ना। चाइना की बहुत तेजी से चाइना जो है वो आगे बढ़ा रहा है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन से आगे बढ़ रहा है, यानी कि जो देशों के जैसे मलेशिया, वियतनाम सब यहाँ पे आते हैं, उनका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, उनको भी हथियार रहा है वो, तो इसीलिए टेंशन बहुत ज्यादा है, ठीक है। जापान कह रहा है कि बहुत हुआ सम्मान, अपने डिफेंस स्पेंडिंग का हम डबल अब खर्च करेंगे, मतलब हम डबल अपना बजट करने वाले 2027 तक। फिलीपींस भी ब्रह्मोस मिसाइल भारत से खरीद रहा है, और फिलीपींस हालांकि आपको बता दूं कि चाइना के खिलाफ जो फर्डिनेंड मार्कोस है उन्होंने बहुत ही फर्म स्टैंड लिया है कि चाइना जो है वह एग्रेशन एग्रेसिव बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो रहा है। अमेरिका, जापान, साउथ कोरिया के डिफेंस मिनिस्टर जुलाई 2024 में मिले, बोला कि कुछ भी करके इंडो पैसिफिक को बचाएंगे, स्टेटस को मेंटेन होगा। अमेरिका ने और ज्यादा जापान, फिलीपींस, साउथ कोरिया में अपना मिलिट्री कोऑपरेशन दे दिया है। वैसे आपको बता दूं फिलीपींस ने अमेरिका के साथ एक पैक्ट, डिफेंस पैक्ट साइन किया है कि अगर फिलीपींस पे हमला होगा तो अमेरिका पे हमला माना जाएगा, और इंडो पैसिफिक को अमेरिका को हर हाल में ये एरिया को सिक्योर करना है। भारत और अमेरिका के रिलेशंस की बात करें तो again Quad, Bharat, Japan, Australia, America, लेकिन सबसे बड़ी जो मुलाकात हुई वो अमेरिका और भारत की हुई नरेंद्र मोदी और जो बाइडेन के बीच में। हालांकि जो बाइडेन उनका नाम भूल गए थे स्टेज पे।
अब अगली बार देखिए, शायद जो बाइडेन, अब शायद क्या जो बाइडेन प्रेसिडेंट नहीं रहेंगे, तो हो सकता है नरेंद्र मोदी या तो कमला हैरिस से मिले या डोनाल्ड ट्रंप से मिले, जो जनवरी 2026 में जब इलेक्शन, अभी नवंबर में इलेक्शन है, रिजल्ट जनवरी 2026 में आएगा। तो बहुत अच्छे रिलेशन जो कि बाइडेन, जो बाइडेन और भारत, जो बाइडेन के समय भारत और अमेरिका के रिलेशन अच्छे ही हुए। हालांकि आपको बता दो डोनाल्ड ट्रंप के समय भी, भी बहुत बढ़िया थे कि एक्चुअली कोई भी आए, लेकिन भारत और अमेरिका के रिलेशन बहुत बढ़िया होंगे। और 2006 से ये लगातार, जब से हमने सिविल न्यूक्लियर डील अमेरिका के साथ साइन किया ना, तब से पिछले 18 सालों से वी नेवर लुक्ड बैक, ठीक है ना। और वाइस प्रेसिडेंट जैसे भारत 2023 में आए थे, 2013 में वाइस प्रेसिडेंट आए, हालांकि ये 2000 में जब बिल क्लिंटन आए थे तब से ये शुरू हुआ है, ठीक है ना, ये सिलसिला। 2020 में बाइडन जो है उन्होंने बोला कि देखिए जो भी बॉर्डर थ्रेट्स है हम भारत का पूरा सपोर्ट करेंगे। और डोनाल्ड ट्रंप अगर राष्ट्रपति बनते तो उन्होंने भी कहा कि हम भी सपोर्ट करेंगे पूरा। क्वाड जो है वो 2017 में रिवाइव हुआ था, ट्रंप के समय ही रिवाइव हुआ था, और जो बाइडन इसको एक अलग ही लेवल पे ले गए। 6 बार मोदी और बाइडन मिल चुके हैं अभी तक, और दोनों ही देशों ने ये जाना है, ये समझा है कि चाइना को काउंटर करना है। ग्लोबल सप्लाई चेन अब हमको खुद की बनानी है, डिपेंडेंसी चाइना पे कम करनी चाहे जो भी हो जाए। तो it is very important. AI, quantum computing, biotech, semiconductor plant, जैसे अभी क्वाड में तो ये पूरा एग्रीमेंट ही अमेरिका से साइन हुआ है कि सेमीकंडक्टर प्लांट जो है कलकत्ता में बनाया जाएगा, डिफेंस टेक्नोलॉजी, इन सब में भारत कमाल का काम कर बनेगा। शक्ति, सेमीकंडक्टर फैब शक्ति, पहला कॉर्पोरेशन होगा भारत और अमेरिका, यूएस स्पेस फोर्स और इंडियन बिजनेस, ठीक है ना। तो ये सेमीकंडक्टर कोऑपरेशन जो है वो होगा। बाकी कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट जैसे नासा, इसरो, ये भी मिलके इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन या फिर सप्लाई चेन के लिए काम करेंगे। 31 रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट, ड्रोन्स, ठीक है ना, सी गार्जियन, ये भी भारत जो है वो अमेरिका से ले रहा है। गुरपतवंत सिंह पन्नू, हालांकि प्रॉब्लम ये है कि यहां पे एलिगेशंस भारत के ऊपर लगे हैं कि, अ, अमेरिका ने भी इसमें आरोप लगाया कि निज्जर हो गया या गुरपतवंत सिंह पन्नू को मारने की साजिश भारत रच रहा है। अब अजीब बात है कि इधर नरेंद्र मोदी और जो बाइडन मिल रहे हैं और उधर व्हाइट हाउस में खालिस्तानियों को यह आश्वासन दिया जा रहा है कि हम तुम्हारे साथ हैं, तो ऐसे कैसे चलेगा। अजीत डोभाल के खिलाफ मुकदमा दायर हुआ है अमेरिका में, अजीत डोभाल को बुलाया गया, ये तो अजीत डोभाल गए नहीं, तो ये हमको समझना पड़ेगा। उसके बाद स्टैंडिंग कमिटीज की हम बात करते हैं दोस्तों। नई स्टैंडिंग कमिटीज, 24 नई पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमिटीज बनाई गई हैं, ठीक है ना। बीजेपी 11 पे और एनडीए एलाइज 4 पे लीड करेंगे। ऑपोजिशन को इस बार 9 कमेटी की लीडरशिप दी गई है, ठीक है ना, जिसमें कांग्रेस 4, डीएमके, टीएमसी 2 और समाजवादी पार्टी 1, ठीक है। तो स्टैंडिंग कमेटी होती है, आपको बता दूं कि 24 स्टैंडिंग कमेटी जो परमानेंट कमेटी जिनको बोला जाता है, मेन फंक्शन यही होता है कि अकाउंटेबिलिटी हो, ठीक है। इसमें फाइनेंशियल कमेटी आती है, कमिटीज टू इंक्वायर आती है, सारी कमेटी आप देख सकते हो, house keeping committee, control committee, day to day business कैसे चलेगा। दो तरीके की कमेटी, स्टैंडिंग कमेटी परमानेंट होती है, ठीक है ना, इसको आप ये होगी ही होगी। एडहॉक टेम्पररी होती है कि किसी कोई पर्टिकुलर इश्यू पे कमेटी बना दी और बाद में उसको हटा दिया गया। तो की कमेटी ये डिफेंस है, होम अफेयर्स है, आप देख सकते हैं कौन कौन लीड करेगा, फाइनेंस है, रेलवे है, ये इतना कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस committees are very important. Lead कौन करेगा आप इसको स्किप भी कर सकते हो। बाकी ये कांग्रेस किन किन कमिटीज पे चेयर करेगी और टीएमसी डीएमके, इसकी पीडीएफ आपको मैं अपनी वेबसाइट पे दे दूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। परम रुद्र Supercomputer, आज का आखिरी current affairs. तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने परम रुद्र Supercomputer नेशन को दिया 130 करोड़ का, हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग सिस्टम है। जो कैलकुलेशन हमको 10 दिन लग जाए वो सिर्फ और सिर्फ 10 सेकंड में हो जाती है, Supercomputer उसको बोला जाता है, ठीक है ना। तो नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत ये हुआ है और ये पुणे, दिल्ली, कलकत्ता में परम रुद्र Supercomputer डिप्लॉय किया गया है। जीएमआरटी वहां पे इसको इंस्टॉल किया गया है, जायंट मेट्रो रेडियो टेलीस्कोप जो कि आईयूसी, आईयूएसी में है, राइट। तो वही है हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग सिस्टम। अब इसमें आर्का और अरुणिका भी आते हैं। ये वेदर और क्लाइमेट रिसर्च के लिए है। ये आईआईटीएम में इसको डिप्लॉय किया गया है और एनसीएमआरडब्ल्यूएफ जो कि नोएडा में वहां पे डिप्लॉय किया गया है। लगभग 850 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है कंप्यूटेशनल कैपेसिटी को आगे बढ़ाने का। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने यही बोला कि बहुत जरूरी है कि हम सुपर कंप्यूटिंग टेक्नोलॉजी में आगे बढ़े, सेल्फ रिलायंस हो इसमें। याद रखिए कि इस समय हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4 पे हैं, तो इसमें एआई हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, यही जो है वो आगे ले जाएंगे। इसी टेक्नोलॉजी में हमको काम करना है। इकोनॉमिक ग्रोथ, डिजास्टर मैनेजमेंट सब इसी से ही होगा। तो भारत का जैसे चंद्रयान 3, अब चंद्रयान 4 या मिशन, वीनस ऑर्बिटर मिशन हम 2028 में लॉन्च करने वाले हैं, तो उसका चंद्रयान 3 से हमने इंस्पिरेशन ली और अब हम साइंस एंड टेक में लगातार आगे बढ़ेंगे। सेमीकंडक्टर मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, चिप्स जो है वो हम लेंगे। अमेरिका से भी अभी मैंने बताया डील साइन की, तो बढ़िया है। ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.